अपार बहुमत मिल रहा है अजीत सर्मा जीत पो नेता ऐसा होना चाहिए जो सदन में आवाज उठाने तात्वामत रहें और जनता से रूप रूप होते रहें नमस्कार आप देख रहे हैं किलांचल टाइमस और मैं हूँ आपके साथ सपना ठाकुड़ाय रूप करते खास ख़बर की और नवगश्या प्रखंड के उप्रमुः गौतम कुमार ने महागटबंधन प्रतियाशी अजीत शर्मा के समन में क्या कुछ कहा आईए आपको भी सुनाते हैं देखे अजीत सर्मा के समर्थक में समर्थन में यह लोग पहुचे हैं और क्या कुछ बोलना चाहते हैं और किस तरीके का जनता का जो है वो प्यार मिल रहा है और किस तरीके से जनता सपोर्ट करें उसके बारें बात करते हैं क्या लग रहे किस तरीके का देख रहे हैं समर्थन अजीत सर्माजीत को और यहां की जनता नेता चुनित आत्वाम पर रही है अभी भी वह भागलपुर से विधायक है कि काम कैसा किया है वह तो अब भागलपुर में भी देख सकते हैं भोला नात्पुल और अधर ब्रीज हर जदा वो मुद्दा उठाते रहते हैं और नेता ऐसा होना चाहिए जो सदन में आवाज उठाने तात्वाम तरहें और जनता स रूबरू होते हैं जाजीत शमाजीता फुद अपना छभी है उसमें किसी पार्टी की कोई जरुरत नहीं है अजीत सरमा फुद अपने बल पे उतना उन्ता है बागलपुर की जंता नहीं पूरे देश की जंता मन बना चुकी है कि यह महागठवंदन की सरकार बनेंगी दस सालों में जनता देख चुकी है महदी सरकार की इस तरह से जो है लोगों को ठग रहा है महगाई चरम पर है बहाली नहीं निकल रहा है कैंसिल हो रहा है भागलपूर में अभी यह केजरिवाल को गिरफदार किये हुए है और यहां पर कि जनता जदी चाह लेगी अब मोदी का जो है वो ड्रामा देख लेगा ना तो वह चार सीट भी पार करना मुस्किल हो जागा आपको बहें जी पता होगा कि उंकार रेली में बलाश्ट हुआ था ठीक ना और यह आतंगवाद के खिलाप इतना 56 इंच का सिना दिखा रहे है और अभी तक वह आतंगवाद जो है वहाँ पर उनके जेल में बंद है उसको कुछ नहीं हुआ है जबकि उसको भासी की सजा होनी चाहिए लोग तो यह भी ना कह रहे है कि इस बार 2019 के तब फिर से प्रधान मंत्री जो है वो नरेंद्र मोदी नहीं बनेंगे कैसे बनेंगे जान ले आप लोगों के माध्यम से जब सुचना जाएगा ना कि आतंगवाद उनको मारने के लिए आया था नरेंद्र मोदी को मारने के लिए आया था पटना के गंधि मैदान में और यहां बलाश्ट हो गया फिर भी वो एरपोर्ट से जो है गंधि मैदान प्रवेस कर अहां पर जो अन्डियं गटबंधन के जो केंडिडेट हैं सांसत बी उनसे कैसे सामना करिए उनसे सामने हैं एक मतलब तो हम लोग यही जान रहा कि यह सब्सक्राइजनसी के कंडिडेट हैं । भी होता है हाँ यह मोधी जी निकालते हैं का कंग्रेस का आम अद्मिका इसल पर है और अब यह संपर्ग सरकार में नवकरी देखिए रेलवे क्या देखिए और सब इस्टेट में हर जीत सर्मा जी यह बहुत अच्छे इंसान है और परहे लिखे हैं और आप सब लोग जान रहे हैं और अजय मंडल जो है उनको भी देख रहा है कि सदन में यह छेत्र का म परित वाला लोग है उनके लिए उन्हावने जब इनकी नितिजी की सरकार बनी तो उन्हावने पर्यास किया तो आज उनको घर मिला हुआ है हाना घर उनको मिला जमीन मिला और लोग बना रहे हैं घर जबकि वह भागलपूर के विदायक ऐसे तमाम बड़ी खबरों के आजी कर्षीन थे प्या हैउ उनके धो इनके ख discourपी जैसे है निस करता फिदिधा जबाकि तो ऊको मिला है झाओ कि थांड़ा है लो आड़ा एल पूसित है विए क।बगाईondere कि वांड़ा के लिए पौसर पता सब्लिखत उनकश कुछत्षीनी कि रundकि जैबे ख पितानी क